नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubah.org अगर आपके स्किन बहुत ज़्यादा डल है डामिजड है और स्किन टेक्चिर बहुत ज़्यादा रफ है तो आज शेयर किये जाने वाला टू स्टेप सिंपल प्रॉसेस अगर आप सेवन डेस तक रेगुलरली यूज़ करेंगे तो आप अपने स्किन के इन प्रॉब्लम्स को फिक्स कर सकते हैं स्टेप नमबर वन क्लिंजिंग अगर आप मेकप का यूज़ उकेजिनली करते हैं तो आप स्टेप वन में सिर्फ फेस वाश के इस्तमाल से अपने फेस को क्लीन करेंगे लेकिन अगर मेकप का इस्तमाल आपकी डेली रूटीन का हिस्सा है तो आप स्टेप वन में डबल क्लिंजिंग करेंगे और इसके लिए आप सबसे पहले कोई सा भी आयल, आलिव आयल, आमन्ड आयल या कैस्टर आयल ले सकते हैं और इनके चन डॉप्स अपने हाथ पर डालें और इसके बाद अपने फेस पर अच्छी तरह मसाज करें तीन से चार मिनट के मसाज के बाद आप किसी भी नरम कपड़े को पानी में डिप करके अपने फेस को क्लीन कर लें और इसके बाद फेस वाश के इस्तमाल से अपने फेस को अच्छी तरह से वाश कर लें डबल क्लिंजिंग प्रॉसेस कम्प्लीट है मास्क बनाने के लिए सबसे पहले एक स्मॉल बोल लें और इसके अंदर 1 टेबल स्पून बेसं शामिल कर दें इसके बाद इस बेसन में 1 टेबल स्पून डhi और 1 टी स्पून हनी शामिल कर दें और इन इंग्रीडियंट्स को बहुत अच्छी तरह से मिक्स करें और एक स्मूध सा पेस्ट बना लें अगर ये पेस्ट बहुत जादा थिक हो तो आप इसमें थोड़ा सा और दही भी शामिल कर सकते हैं अब इस मास को फेस और नेक पर अच्छी तरह से अपलाए करें स्टार करें और 10 मिनट तक रहने दें इस मास को स्किन पर कंप्लीटली ड्राइ नहीं करना बलके 70-80% तक जब मास्क ड्राइ हो जाए और हलका हलका सा गीला भी हो तो एक नरम से कपड़ा लें और पानी में डिप करके अपने फेस और नेक को क्लीन करें और सबसे आखर में पानी से और फेस को अथी तरह से वाश करने ताकि बाकी लगा रह जाने वाला मास्क भी स्किन से क्लियर हो जाये उसके बाद जब स्किन हलकी नम हो तो कोई साभी मौस्चराइजर अपलाई करें इस two step process को आपने regularly seven days तक करना है अगर आपके skin sensitive है तो mask apply करने से पहले एक patch test जरूर कर लें और इसके बाद इस process को follow करें अगर आपके skin basin के लिए comfortable नहीं है तो आप basin की जगा मसूर दाल का powder या आठा भी इस्तमाल कर सकते हैं अगर आप ये process regularly one week तक करेंगे तो आपके skin के तमा ये तो थी आज की beauty tip till next time अल्ला निगरबान ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इजहार के लिए comment कीजिए या description में दिये गए राप्टे के जराय इस्तमाल कीजिए